तो फाइनली ढूंढ ही लिया आपने। हाँ, मुझे उम्मीद थी आप ढूंढ लोगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा haryana board class 10 English grammar report writing. Report writing बहुत ही इजी काम है, बहुत ही प्यार से हम कर सकते हैं और फुल नंबर आएंगे, ये मेरा दावा है। वीडियो पूरी देखनी है, बस सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। रिपोर्ट में नंबर कैसे आएंगे वो मैं आपको बताऊंगा। चलो शुरू करते हैं। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL क्लास। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर class 10 English की बाकी सब्जेक्ट की वीडियो देखनी है, डिस्क्रिप्शन में पहला ही लिंक है, वहां से जाके देख सकते हो। और अगर आपको ये सारी चीजें, सारे क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखे हुए चाहिए तो वेबसाइट है CCL Chapter dot com और इस वेबसाइट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के सेक्शन में जाके तुमको ये सारे क्वेश्चंस लिखे हुए मिल जाएंगे। इस वेबसाइट पे प्रीवियस ईयर पेपर भी अगर तुमको चाहिए हो तो डाउनलोड कर सकते हो, pdf में है, ठीक है। अब शुरू करते हैं यहाँ पे टॉपिक को, वो है हमारा रिपोर्ट। रिपोर्ट कैसे लिखी जाती है? देखो, रिपोर्ट के क्वेश्चंस अजीबो गरीब आते हैं, हर बार अजीब आते हैं। इतने सारे क्वेश्चन आए हैं और हर बार कोई भी क्वेश्चन दोबारा वापस एग्जाम में नहीं पूछा गया। तो आप बोलोगे भैया क्या बता रहे हो फिर तुम इंपॉर्टेंट के नाम पे। आपको जो है मेन होता है रिपोर्ट के अंदर रिपोर्ट लिखनी आनी चाहिए। अगर रिपोर्ट लिखनी आती है तो तुम कर सकते हो, नंबर आ जाएंगे पेपर में। अब बना के लिखनी है कुल मिला के, ठीक है, ये समझ लो बना के लिखनी है। और मैं ये बताने वाला हूं कि कैसे बना के लिखनी है, बस वो काम हो गया, बाकी काम अपना है, ठीक है। चलो अब देखो, समझो, बहुत ही आसान है रिपोर्ट राइटिंग। आपको क्या करना है, आपको एक टाइटल देना है। टाइटल, टाइटल क्या होता है? टाइटल, टाइटल होता है मतलब कि आपको एक रिपोर्ट लिखनी है। जैसे कि मान लो ये क्वेश्चन हमारा राइट और छोटी सी लिखनी है, ये मत सोचना कि बहुत बड़ी लिखनी है भाई, मेरे से इतने बड़े सारे वर्ड नहीं लिखे जाएं। फोर्टी वर्ड, फोर्टी वर्ड कितने होते हैं समझते हो तुम? लगभग 3 से 4 लाइनें पेपर की। ज़्यादा होती है, बहुत कम है यार, बहुत कम है। पेपर कैसा आ रहा है आपका? ऐसा ही तो आता है पेपर, ऐसे वाला रेक्टेंगुलर शेप में। तो इसकी 3 से 4 लाइनें बहुत है, उसमें बस रिपोर्ट हो, आपकी हो जाएगी। ऐसा मत सोचना कि सर ने बोला 3-4 लाइनें तो भर 3-4 लाइनों में एक अक्षर इधर इंडिया में रखा हुआ है, एक पाकिस्तान में छोड़ के आ गया अक्षर को, वो मत करना। जैसे नॉर्मल लिखते हैं वैसे लिखोगे तो 3 से 4 लाइनें, ठीक है। 40 वर्ड, 40 वर्ड देखो, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17, 17 के आसपास लमसम में वर्ड है इस एक लाइन में। अब देख लो तुम 40 वर्ड कहाँ ही जाएंगे, 17 तिया सत्रह चौंतीस, सत्रह तिया इक्यावन, तो देखो 3 लाइन में भी इक्यावन हो गए, मतलब 3 लाइन है इस ऐसे वाली 3 लाइन, इसको देख लो तुम कितने में लिख दोगे अब इस पूरे क्वेश्चन को, मतलब जितना ये क्वेश्चन है ना, ये वाला क्वेश्चन, इसका डबल कर दो, बस इतना सा ही लिखना है तुमको रिपोर्ट के मामले में, कुछ ज़्यादा तो नहीं लिखना ना, आसान है बहुत ज़्यादा। अब देखो रिपोर्ट कैसे लिखनी है, वो सबसे मेन चीज़ होती है। सबसे पहले हमको डालना है टाइटल। टाइटल किसके बारे में है, जो क्वेश्चन को दिया जाएगा। फिर आपको लिखनी है रिपोर्ट, यहाँ पे रिपोर्ट, और ये सारा टाइटल भी और रिपोर्ट भी ये बड़े अक्षरों में लिखनी है, कैपिटल अक्षरों में, ठीक है, यानी कि रिपोर्ट, आर ओ रिपोर्ट, ऐसे करके डाल दो, ठीक है, बढ़िया लगेगा।
अब तुम आ रिपोर्ट भी डाल सकते हो, और भी कई सारे तरीके हैं, ज़रूरी नहीं है। अब आप बोलोगे भाई सर सर भाई या सर जो भी तुम कहते हो, अब गाइड में ऐसा नहीं है, गाइड में तो लिखा हुआ ऊपर सीधा टाइटल वाइटल कुछ नहीं है, आ रिपोर्ट लिख के फिर यहाँ पे डेट डाल दी, फिर जो है हमने कचरा सा लिख दिया कुछ भी और उसके बाद डिब्बे में पैक कर दिया, हमारा काम हो गया। हाँ वो भी कर सकते हो, वो भी देखो हर क्लास में आप रिपोर्ट का पैटर्न बदलते थोड़ी ना घूमोगे, हर क्लास में आती है रिपोर्ट, ऐसा नहीं है आप आपकी क्लास में आ रही है, इलेवंथ में भी आएगी, ट्वेल्थ में भी आएगी, पैटर्न मैटर नहीं करता। यहाँ पे थोड़ा सा समझने की चीजें होती है। रिपोर्ट किस बारे में होती है, रिपोर्ट क्या होता है एक्चुअल में? रिपोर्ट एक ऐसी चीज होती है, जैसे हमने हम जो है दोस्त की पार्टी थी परसों और केक वेक खाया हमने, मजे लिए, पार्टी करी, बढ़िया काम, मजे आ गए भाई। और उसके बाद में हमने एक रिपोर्ट लिखी। हमने क्या लिखा रिपोर्ट में कि हमारे दोस्त की पार्टी थी, उसमें केक लेके आए, happy birthday happy birthday song बजाया, पार्टी, सारे दोस्त मिलने आए और फाइनली हम घर चले गए, बस ये हुआ था। और वही होती है रिपोर्ट बस, ठीक है। इसमें हम एक टेंस का इस्तेमाल करते हैं, अगर टेंस के बारे में तुम्हें आइडिया है तो पास्ट टेंस। अब देखो ये जो है ना टेंस वगैरह के बारे में पास्ट टेंस मैं क्यों बोल रहा हूँ, ये थोड़ा सा सोचने की बात है। एक तो देखो वाज वर, हम ज़्यादा ऐसा नहीं है कि हम is M R या will shall you इस्तेमाल करेंगे, वो चीज़ें हमें टेंस में कभी भी रिपोर्ट लिखते टाइम सेंटेंस में कभी भी is M R वा is M are will shall ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं करना, अवॉइड करना है। वाज वर जितना हो सके उतना कोशिश करो। वो डिपेंड ये भी करेगा रिपोर्ट किस बारे में, ठीक है। रिपोर्ट होती है जब कुछ हो जाता है, जैसे एक्सीडेंट हो गया, एक्सीडेंट में उस बंदे की चोट लग गई, बाइक ने उसको ठोक दिया, चला गया, अब वो एक्सीडेंट हो चुका है तब हम वो रिपोर्ट लिखेंगे, ठीक है, समझ गए ये चीज़ें। अब is M R भी कभी कभी यूज कर लेते हैं, बट ज़्यादातर मेजोरिटी ऑफ द टाइम आपको ध्यान देना है वाज वर वाले सेंटेंस का बनाना है, मतलब पास्ट वाली फीलिंग रखनी है तुमको, ठीक है। ऊपर टाइटल देना है जो भी चीज़ के बारे में रिपोर्ट है, और फिर आ रिपोर्ट लिखो, और फिर नीचे जो है रिपोर्ट भी लिख सकते हो, खाली आ रिपोर्ट की जरूरत नहीं है, रिपोर्ट खाली रिपोर्ट करके डेट डालो, यहाँ पे कचरा सा लिखो। लास्ट में जो है, लास्ट में मर्जी है तुम्हारी, लेकिन लिख देना चाहिए, बढ़िया लगता है, यूअर्स ट्रूली, और अपना नाम डाल दो, ठीक है, यूअर्स ट्रूली अपना नाम डाल दो, और फिर डिब्बे में इसको भी पैक कर दो। इतनी सी काम करना है, ठीक है, समझ गए। मतलब कि वापस बता देता हूँ, ध्यान रखना, पहले टाइटल डालना है, फिर रिपोर्ट लिखना है, यहाँ पे सारे बड़े अक्षरों में ये वाला तो ठीक है, फिर यहाँ पे डेट डालनी है, यहाँ पे हमें कचरा लिखना है जो भी भरना है अपनी मर्जी का, फिर यूअर्स ट्रूली लिखना है, और लास्ट में अपना नाम लिख देना है। इन्होंने नाम दे रखा तो सही है, नहीं दे रखा तो अपना नाम लिख दो, और फिर लास्ट में कुल मिला के इसको पूरे को डिब्बे में पैक कर दो। बस ये काम करना है, आपकी रिपोर्ट हो जाएगी। अब इसमें एक मस्त चीज बताता हूँ, एक नंबर होता है ऊपर वाले इस चीज का, एक नंबर होता है लास्ट वाली चीज का, और बीच वाली का होता है तीन नंबर, ठीक है। अगर तुम ये वाली चीज मिसिंग कर, कर रहे हो, या फिर गाइड वगैरह वाले भी भाई पता नहीं अलग ही स्वैग में कभी छाप देते हैं कभी नहीं छापते, अलग ही सीन चल रहे हैं उनके भी, किसी क्लास में छाप रखी है किसी में नहीं छाप रखी है, कुल मिला के आपको छापनी ही छापनी है, चाहे आपकी गाइड में है या नहीं है, लास्ट में ये चीजें लिखनी है आपको, ठीक है। कुल मिला के फिर आपको बीच वाला कम लिखना पड़ेगा, वो फायदा है, थोड़ा सा एडवांटेज मिलेगा थोड़ा।
अब देखो कुछ मेन मेन रिपोर्ट्स मैं दिखा देता हूँ, उनमें क्या क्या लिखना है। Write a brief report of your 40 words on the car accident you have seen in New Delhi. तुमने कार एक्सीडेंट देखा दिल्ली में, देखा अभी नहीं है, पहले देखा, जब पहले देख के आए हो तुम, अभी आ गए हो घर पे। Mention the title, the date, the area and the damage caused. तो आपको क्या क्या बताना है, इन्होंने खुद हमसे बोला है क्या क्या बताना है। टाइटल देना है, टाइटल क्या क्या है, कार एक्सीडेंट इन दिल्ली, ठीक है, लिख दोगे कार एक्सीडेंट, बीच में लिखना है, सेंटर में रखना है पूरा पूरा ये <coughs> car accident, A double C I D N T पूरा लिखो और इन दिल्ली, ठीक है। कार एक्सीडेंट या कार एक्सीडेंट लिख दो, दिल्ली भी नहीं लिखना तुमको, कार एक्सीडेंट लिख दो, कार एक्सीडेंट आ रिपोर्ट, ठीक है, रिपोर्ट कर दो या आ रिपोर्ट करो जो तुम्हारी मर्जी। यहाँ पे डेट डाल दो। अब डेट जो है ना, डेट बड़ा सोच समझ के डालना, जैसे मैंने डाल दी तीन मार्च दो हजार तेईस की, अरे तेईस ही था, मैं भूल गया यार, मैं बाईस लिखने वाला था अभी, कोमा डालो, ठीक है, नीचे आओ। अब तुमको क्या लिखना है, जो एक्सीडेंट हुआ ना वो तीन तारीख के बाद नहीं होना चाहिए, बस चाहे कुछ भी हो जाए, ये जो डेट डाली है इसके पहले पहले हो जाना चाहिए सारा काम। तो आप बताओगे I saw accident on the road of the Delhi, और रोड का नाम याद लिखना चाहो तो लिख दो कोई भी, चांदनी रोड, पता नहीं कितने रोड है दिल्ली में देश भर के, तुम्हें जो रोड याद आए जो भी पता हो तुमको वो टेप देना। I saw accident on the road of Delhi periphery on date सत्ताईस फरवरी 2023, ठीक है, ये बता दिया। उसके बाद इन्होंने बोला था हमको डेट बतानी है, ठीक है, टाइटल दे दिया, टाइटल दे दिया, डेट बोला था डेट दे दी, एरिया बताओ तो एरिया कौन सा है। अब चांदनी चौक पता है सबको, इंडिया गेट के पास में या कहीं भी ऐसी जगह जो तुम्हें पता है वो टेप दो, ठीक है। उसके बाद में the accident was very crucial, damage बताना है तो accident was crucial, four people was driving was in the car and all the died due to the accident, बहुत बुरा हुआ ये चीज। तो उसके बाद में जो है उनको जो है फिर आगे भी बता सकते हो, मतलब वो सारे मर गए, मरने के बाद में the ambulance came to save him but can not save anybody, और finally it was a bad experience for me. और लास्ट में लिख दो यूवर्स ट्रूली, अपना नाम, क्योंकि नाम दिया नहीं है ना। और हो गई हमारी जो है रिपोर्ट बहुत ही प्यारी, और हमको टीचर देगा मस्त चमचमाते हुए पांच नंबर, ठीक है। बहुत आसान है, रिपोर्ट से डरना नहीं है। बहुत सारे स्टूडेंट डरे रहते हैं पता नहीं क्या क्या लिखना होगा, सब कुछ खुद ही बताएंगे तुम्हें, बस उसके हिसाब से करते जाना है। Write a report of the train accident in forty words. Train का एक्सीडेंट हो गया, दो ट्रेन ठुक, ठुक गई आपस में आके, चालीस वर्ड में बताना है। Mention the loss of life, तुम्हें बताना है। अब ये मत बोलना कि दो आदमी मर गए ट्रेन एक्सीडेंट से, नहीं भाई वो मरेंगे ज्यादा ही मरेंगे, दो सौ मार दो, ठीक है, क्या फर्क पड़ता है, मरने तो है नहीं वो, वैसे भी नकली बात फेंकनी है हमको, न्यूज वाले बन जाओ तुम भी। तो loss of life, scene of rescue, rescue कैसे किया गया, लोगों को बचाया गया, क्रेन आ गई भाई उठाने के लिए, सारी चीजें बता दो उसमें।
Work by the neighbouring village. आसपास के गांव से लोग आ गए, गाड़ियां भर भर के उस ट्रेन में से बहुत सारे लोगों को बचाया गया और फिर भी दुर्घटना में 200 लोगों की डेथ हो गई और बहुत ही दर्दनाक हादसा था। सरकार ने सभी लोगों को मुआवजा दे दिया। अब बहुत ही खुशी की बात है, बच गए सब लोग जो थे वो बहुत खुश थे। अब बस फिर यूअर्स ट्रूली अपना नाम लिखो, खत्म करो, डब्बे में पैक कर दो, है ना। टाइटल क्या दोगे इसका? Train accident, the train accident ऐसे लिख दो और आ रिपोर्ट और फिर नीचे लिख दो डेट वगैरह डाल के। डेट मान लो मैंने डाली 3 मार्च की, तो ट्रेन एक्सीडेंट कब हुआ था? 27 फरवरी, 25 फरवरी 2023 वगैरह को एक्सीडेंट हो चुका है, ठीक है। इतने पहले से हमको बताना है। Write a report about the address of social worker who delivered a lecture on the topic moral education in prayer assembly of your school. तो आपको क्या लिखना है, रिपोर्ट लिखनी है about the address of social worker. Social worker के बारे में बताना है जिसने एक सो मोरल एजुकेशन के ऊपर आपकी असेंबली में लेक्चर लिया था, ठीक है। आप डेट वगैरह डालोगे। अब इसमें टॉपिक क्या रहेगा, moral education lecture by social worker ऐसे डाल दो, या फिर मोरल एजुकेशन लेक्चर लिख दो बस खाली, वो भी काफ़ी सफिशिएंट है। उसके बाद रिपोर्ट, फिर डेट डालो और यहाँ पे आपको लिखना है कि हमारे स्कूल में तीन, मतलब अगर 3 मार्च की डेट डाली है जैसे मैंने, तो हमारे स्कूल में 25 फरवरी को जो है एक सोशल वर्कर ने जो है यहाँ पे लेक्चर दिया था मोरल एजुकेशन के ऊपर असेंबली में, और बहुत सारे स्टूडेंट को उससे सीखने को मिला, इंस्पायर हुए और वो सारी चीज़ें बताते हुए लास्ट में लिख दो यूअर्स ट्रूली। मतलब ज़्यादा बकोड़ नहीं मारनी, देश भर का नहीं छाप के आना वहाँ पे, बहुत लिमिटेड सा लिखना है, ठीक है। और आधे से ज़्यादा तो यहीं मिल जाएगा, इसी क्वेश्चन नहीं बता देगा आपको क्या क्या लिखना है, वो स्पेलिंग भी गलत नहीं होंगी। रिपोर्ट लिखनी है 40 वर्ड में, खुद ही बोल रहे हैं चीख चीख के 40 वर्ड में लिख लिख लिख, तुम फालतू लिख के आओगे तो कौन क्या कर सकता है। Trekking tour to Manali in the winter break, mentioning the title, number of participating student and their experience. हमको तीन चीज़ें बतानी है। हमारे स्कूल वाले मनाली की ट्रिप लेके गए, वैसे मैं भी गया था भाई मनाली में, तो असली ट्रिप वाली बात कर सकते हैं हम यहाँ पे, लेकिन आप में से कौन कोई गया है स्कूल में, मतलब स्कूल वाले फ्री ट्रिप लेके जाते हैं मनाली की, तुम्हें पता होगा। तो कुछ एक स्कूलों में जाते हैं, पता नहीं यार क्या सीन है, अभी यहाँ पे गाँव में से भी गए थे। तो आप में से भी कोई गया विजिट करने मनाली वगैरह, बताना कमेंट्स में मेरे को, मैं भी इंटरेस्टेड रहता हूँ ऐसी चीज़ों में सुनने में, आपकी कमेंट्स वगैरह, सबकी कमेंट पढ़ता हूँ भाई। कुछ स्टूडेंट सोचते हैं पढ़ नहीं रहा, सबकी पढ़ी जाती है एक एक कमेंट, ठीक है। अब यहाँ पे देखो विंटर ब्रेक के लिए आपको बताना है कि विंटर सर्दियों के टाइम पे हम गए थे, हाँ हम भी सर्दियों में ही गए थे वैसे तो, उसमें जो है बताना है मेंशनिंग द टाइटल, क्या मतलब क्या चीज़ें हुई वहाँ पे, कितने बच्चे गए थे और उनका एक्सपीरियंस कैसा था। भाई बेटे मुझे आ गए, हमने स्कीपिंग रोपिंग पता नहीं वो दो चार गेमों के नाम लिख दो, वहाँ पे हमने करे, वो हमारे स्कूल से 52 बच्चे गए और फिर हमने पार्टिसिपेट करा, वहाँ पे अलग अलग एक्टिविटीज़ भी कराई गई, वो सारी चीज़ें बतानी है बस आपको, ठीक है। अब ये क्वेश्चन मैं इसीलिए दिखा रहा हूँ, बता रहा हूँ, ताकि तुम ये मत सोचो कि भैया तुम मतलब ऐसे रिपोर्ट छाप दो, कुछ भी छाप दो, क्या फर्क पड़ता है, ऐसे नहीं चलता ना। कुछ भी क्वेश्चन कैसे करेंगे, इतने सारे क्वेश्चन कैसे याद करेंगे। आपकी सोच का नजरिया थोड़ा सा बढ़ा लो और इसमें लिखने का अंदाज अलग हो जाएगा, पेपर में नंबर नहीं कटेगा। सारे क्वेश्चन ऐसे ही हैं। ये देखो, ये तो प्यारा सा क्वेश्चन है, एनएसएस यूनिट लगी थी आपके स्कूल में, Your school NSS unit has organized a blood donation camp. NSS unit ने ब्लड डोनेशन कैंप लगाया तुम्हारे स्कूल में, तो तुम क्या बताओ भाई हमारे स्कूल में तंबू गाड़ दिया एनएसएस वालों ने, और उसके बाद में जो है यहाँ पे ब्लड डोनेशन के लिए बहुत सारे लोग आए, लगभग पाँच हज़ार लोगों ने यहाँ पे खून दान करा और डॉक्टर्स ने भी स्कूल का धन्यवाद करा और वह सारी चीज़ें लिखो और निकल लो अपना। फिर लास्ट में यूअर्स ट्रूली, और फिर जो है बच्चों ने भी खून दान करवा दो, बच्चों का भी तुम्हें कौन सा निकलवाना है, उन्होंने जो है बच्चों को गिफ्ट भी दिए, वो भी कह सकते हो, जो भी मर्जी है तुम्हारी, जो चेपना चेप दो, वो तुम्हारी सोच के ऊपर है पूरा। और वो चाहते हैं हर बार क्वेश्चन नया इसीलिए आता है क्योंकि वो तुमसे चाहते हैं तुम बना के लिखो, और बना के लिखोगे तुम सोच रहे हो गलत हो जाएगा, गलत नहीं होता, बस टेंस पे थोड़ा ध्यान देना, पास्ट टेंस का इस्तेमाल करना, वाज वर ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं, मतलब बेसिकली पास्ट टेंस पे रहना तुम पास्ट टेंस में, ठीक है। पास्ट टेंस फ्यूचर में तो गलती से भी मत चले जाना, प्रेजेंट में आ सकते हो भले ही, लेकिन फ्यूचर टेंस के कोई भी हेल्पिंग वर्ब will shall का इस्तेमाल किसी भी एक्सट्रीम से बुरी से बुरी कंडीशन में इस रिपोर्ट के अंदर नहीं करना। अगर वो कर दिया तो रिपोर्ट पूरी खराब हो जाएगी आपकी। और जो डेट यहाँ डालोगे साइड में, जो पहरा बनाओगे उसके अंदर वो डेट उससे पहले की होनी चाहिए, ठीक है, वो गलती नहीं करनी है तुमको, बस बाकी सब सही कर लोगे। Last week you attend a party given by your friend, describe the party. ओ भाई मैं बोल रहा था जो वही आ गया कि पार्टी दोस्त के वहाँ पे पार्टी हुई पिछले हफ्ते और उस पार्टी में मजे आ गए, केक वेक चला। तो अब जो है एक हफ्ते पहले का बता दो, जैसे हमने डेट डाली तीन मार्च, तो एक हफ्ता पहले का घटा दो इसमें से, और एक हफ्ता पहले की जो है वहाँ पे बता दो कि हमने हमारे दोस्त ने पार्टी करी, बड़ा केक लाया गया, हमारे पूरे क्लासमेट्स आए हुए थे, सारे कोई सारे दोस्त वहाँ पे आए हुए थे, सबने मस्त डांस करा तीन बजे तक, फिर सब जो है अपना घर की साइड निकल लिए और बस यही था पार्टी में, और बाय बाय, है ना, ऐसे चलता है। Describe an incident in about hundred words, how a stranger helped you. एक स्ट्रेंजर ने आपकी मदद करी, वो इंसिडेंट बताना। देखो ये अजीब सा लग रहा होगा भाई, रिपोर्ट बोला भी नहीं इन्होंने, तुम इंसिडेंट को रिपोर्ट क्यों बोल रहे हो। ऐसी रिपोर्ट आई थी एक बार और वो बड़ा ही खतरनाक था, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट उसमें अटक जाते, तो इसलिए मैंने ये क्वेश्चन डाले हैं ताकि तुम्हें पता रहे। ये पूरे जो क्वेश्चन है ना, ये पढ़ के देखना तुम, तुम्हें समझ आएगा, और हो सकता है इनमें से रिपीट हो भी जाए और नहीं भी हो तो कोई टेंशन नहीं लेनी उस चीज़ की, क्योंकि मैंने बता दिया है कैसे करना है, क्या बनाना है, क्या लिखना है, ठीक है। पहरा बनाना छोटा सा, चालीस वर्ड होते हैं कितने हैं, ये जो दिख रहा है तुमको, ये चालीस वर्ड का होगा, ये पूरा ये क्वेश्चन ही चालीस वर्ड का होगा। अब इसमें बनानी है तुमको रिपोर्ट, आधे से ज्यादा क्वेश्चन यही ऐसे ही मिलेंगे। एनुअल प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन बताना भैया कि स्कूल में क्या क्या हुआ, मतलब बच्चों को डिस्ट्रीब्यूट किया गया, एनुअल प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन कॉम्पिटिशन कराए गए, बच्चे जो फर्स्ट आए थे क्लास में उनको गोल्ड मेडल से नवाजा गया, वो दिया गया। तो ऐसे कुछ भी चिपका सकते हो आप, ठीक है। वो चीज़ें आपके सोच के ऊपर है, बस आपको लिखना आना चाहिए, ज़्यादा लिखना, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स चीज़ें नहीं लिखनी, सिंपल सिंपल वर्ड है, is am are this that that, वो नॉर्मल से वर्ड ही इस्तेमाल करने हैं, ज़्यादा अजीबो गरीब वर्ड नहीं होंगे। जो भी थोड़ा डिफिकल्ट वर्ड होगा ना, वो सारा पैसे इसमें जो क्वेश्चन है ना इसमें दे रखे होंगे वो सारी चीज़ें, तो वो आपको बस इस्तेमाल करनी है और आपका जो है पाँच नंबर पक्के आ जाएंगे। I hope समझ गए होंगे रिपोर्ट कैसे लिखनी है, बहुत आसान है। डिब्बे में बंद करना बिल्कुल मत भूलना, ऊपर टाइटल देना जरूरी है और उसके नीचे रिपोर्ट लिखना है, चाहे आपकी गाइड में कुछ भी दे रखा हो। देखो गाइड वाले कई बार गड़बड़ कर रहे हैं, अब पहले टाइटल देना है, फिर रिपोर्ट लिखनी है, बीच में बीच में लिखना है बड़े अक्षरों में, लास्ट में मतलब लेफ्ट साइड में डेट लिखनी है, उसके बाद में उसके बाद में एक पहरा लिखना है, बना के लिखना है वो आपको सारा क्वेश्चन। ऐसा नहीं कोई रिपीट होगा तो कोई भी कोई भी क्वेश्चन आपको दिया जा सकता है, तो आपको सोच समझ के उसके बारे में लिखना है। पहले सोच लेना मन में कि मुझे क्या क्या बताना है, उसके बाद में लास्ट में लिखना है लेफ्ट साइड में यूअर्स ट्रूली फेथफुली जो भी लिखना हो, और अपना नाम डाल देना। अगर इन्होंने नाम दे रखा है, जैसे कि यहाँ पे इस वाले क्वेश्चन में देखो इन्होंने नाम दे रखा है ना ममता या विनोद हो तुम, तो ऐसे तुम तब अपना नाम नहीं लिखना, ममता बन जाओ या विनोद, दोनों मत बन जाना। ऐसा मत करना कि ममता स्लैश विनोद, ऐसे मत करा करो तुम, कुछ स्टूडेंट करके आ जाते हैं पेपरों में ऐसे। लास्ट में नाम जो लिखोगे विनोद लिख दो या फिर ममता, एक ही लिखो बस, विनोद लिख दिया मैंने, ठीक है, विनोद, यूअर्स ट्रूली विनोद, तो ऐसे करके तुम लिख सकते हो। सारी चीजें बहुत आसान है, क्वेश्चन मुश्किल नहीं आएगा, तुम्हारी सोच के ऊपर है कि तुम तुम्हें इंग्लिश पढ़नी पढ़ने के बाद समझ आ भी रहा क्वेश्चन या नहीं आ रहा, क्वेश्चन नहीं समझ आ रहा तो वैसे भी नहीं कर पाओगे फिर तुम, ठीक है। चलो I hope समझ में आ गए होंगे, सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। और ग्रामर की ये लास्ट वीडियो थी और सारी वीडियोस जो मेन मेन सारे टॉपिक्स की वीडियो मैंने आपको प्रोवाइड करा दी है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके चेक कर लेना, ठीक है ना। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, और जिसने भाई सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब भी कर लो, क्योंकि काम की वीडियो आने वाली है इस चैनल पे, बहुत सारी अपकमिंग जो है एग्जाम्स आपके, उनकी वीडियोस भी इसी चैनल पर आने वाली है, तो सब्सक्राइब कर लेना, भूल मत जाना। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।